सबसे पहले देखते हैं आपके आसूस के आपके पार्टनर के लिए पॉर आफ कप किंग उस्वार्ड आपके पार्टनर के अनर्जी देखते हैं क्या है दट्टाव ओके डटाम प्रेंस इसा लग रहा है आप में से बहुत से लोगों का आप अपने लाइफ में एक नया लव वेलकम करने वाले हैं और और वोटन कार्ड है और फॉर अप्रफ का इस यौर अनरजी और टावर रहें वह तो मैं यह कह सकते हूं कि आपके जो पार्टनर हैं वह भी कुछ तक सोचते हैं कि यह रलेशन्शिप काम नहीं कर सकता है और कह कही न कही आप भी इमोशनली बहुत टुटे हुए ह्कुस क्यों सट आप zucchini अपने से लोगों का अपने आपने पार्टनर से बात नहीं हो रहा है not contact पे है या फिर कहीं न कहीं emotionally बहुत तूटे हुए हैं, आप को ऐसा लग रहे हैं कि शायद इस relationship का कोई future नहीं है अगर आप married हैं, तो भी आप कहीं न कहीं emotionally drained हैं आप में से बहुत से लोग हो सकते हैं, divorce हो सकते हैं क्योंकि मैं बहुत strong energy feel करें जिसमें एक बहुत bitter past से आप देख लेए हैं आप में से बहुत से लोग हैं जो एक नया प्यार धूंड रहे हैं, एक नया इंसान धूंड रहे हैं जो आपको trust कर सकें, जो आपकी बातों के trust कर सकें, जो आपको judge ना करें आप शान्ती चाहते हैं, आप ऐसा इंसान चाहते हैं, जो आपको प्यार करें, आपको judge ना करें मुझे इसा लग रहा है कि आपके partner आपसे relationship में भाग रहे हैं कुछ उनको लगता है, यह relationship वख़ौन नहीं होगा वो किसी ना किसी तरीके से अभी हो सकता है, no contact situation में हो या फिर अगर वो बात भी कर रहे हैं, तो बहुत rude बात कर रहे हैं आपसे उस तरीके से नहीं बात कर रहे हैं, जैसे आप नहीं से बात करना चाहते हो या आप इनसे expect कर रहे हो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपसे उनकी बाते तो हो रहे हैं, क्योंकि वो भी कही ना कही आपसे बात करना चाहते हैं ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके partner और आपकी बीच में कोई जगड़ा हुआ हुआ है, कोई conflict है बट वह आपसे बात करना चाहते हैं, अगर आप no contact situation में हैं, तो आपके partner बिलकुल आपसे बात करना चाहते हैं और बहुत कुछ कहना चाहते हैं आपसे, बट कही न कही एसा लग रहे है, कि न वह energy हुई है, वह बात करना चाह रहे हैं लेके वो बात कर नहीं पा रहे हैं, energy stop है, एक जगर पर energy है, मतलब flow उतना तेश नहीं है, जितना तेश होना चाहिए, एक तरीके से बात बहुत करना चाहते हैं, बहुत कुछ आपको बताने को, पर जो बात करने का जर्या है वहाँ पर ब्लॉकेज है कही ना कही बहुत स्टॉंक ब्लॉकेज है जिसकी वज़े से वो आप से उस तरीके से कम्यूनिकेट नहीं कर पा रहे हैं यह स्वड़ में क्यों मितक्राइब निन के वीच में कम्यूनिकेशन नहीं हो रहा है, जो वह सच में आप से कम्यूनिकेशन करना चाहते हैं चीजें इधर उदर की हो रही हैं ब़ा हैं कहील ना कही कि आप उनको space ही नहीं देते हैं relationship में, ठीक है, उनको ऐसा लगता है कि इस relationship में आने से उनका दम होता है, आप बहुत जादा positive हो जाते हो उनको, आप हर चोड़ी चोड़ी चीज़ों को उनसे पूछते रहते हो, एक तरीके से आप उनको control करने लगते हो, ये उनको लगता है अब आप अपनी energy समझो कि आपकी energy क्या है, कही न कहीं, मुझे सच में ये चीज़ लग रही है कि आप कही न कहीं control करने की कोशिश करने लगते हो उनको, okay, you try to become boss in a relationship, okay, अगर आप male है, अगर आप male person है जो ये वीडियो देख रहे हैं, तो आप प्यार तो उनसे करते हैं, प्यार के साथ साथ में आप control भी उनको बहुत जादा कर रहे हैं, जो कि ठीक नहीं है relationship में, तो प्लीज आप इस चीज़ पर काम जरूर करिये, सो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप जो है, वो सिर्फ सिटी का एक पहलू देख रहे हैं अपने relationship में, और आपको लगते हैं, उसके आगे कुछ है नहीं, आपके पास options हैं, और आपके पास पूरी तरीके से और और energy और उपरवाले का support भी है, कि आप इस relationship को बहुत अच्छे से कर सकें, लेकिन कहीं ना कहीं आप उसको balance ही नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, और जो आप बोल रहे हैं, वो सही तरीके से बैट नहीं रहा है, आपके लिए हर्मिट का काड़ा है, आपके problem का solution हर्मिट है, कुछ टाइम आप एक आंत में रहे हैं, कुछ टाइम आप अकेले रहे हैं, वो सकी तो एक दो दिन आप अकेले बिताएं, नो phone, no internet, nothing, और reason find out करेंगे, आपका और आपकी पार्टनर का relationship में ये issue हो क्यों रहा है, अगर आप ये problem find out कर लेंगे, आपको solution मिल जाएगा, ठीक है, और आपका relationship अगर ठीक करना है, तो आपको उनसे emotionally connect होना पड़ेगा, आपके partner जो हैं वो बहुत ही fire energy को carry करते हैं, martial energy को carry करते हैं, वो लड़काओं और लड़कियों, वो बहुत अपना space चाते हैं, वो चाते हैं कि मुझे मेरा time चाहिए, मुझे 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 time चाहिए, मुझे आप उस time पे interfere मत करो उन ली life में, ज्यादा उनकी life में woke मत और आप अपने लिए भी कुछ time निकालो, क्योंकि कही ना कहीं relationship ने आप खुद भी भूलते जा रहे हो, जिसकी वज़े से relationship भी खराब हो रहा है, और आपका भी निमाग खराब हो रहा है, तो जिन लोगों का relationship है, ठीक है, और जो इस relationship पे काम करना चाहते हैं, जो सच में इस relationship पे काम करना चाहते हैं, आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले boss ही नहीं बन रहा है, और अपने partner को control नहीं करना है, और साथ ही साथ control ना करते हुए, उनको इनका space भी देना बहुत जरूरी है, ठीक है, अगर आप ये करते हो, तो आपका relationship इंटूफ हो जाएगा, और sword, फिर से बोल रहा है, time, account, खुद के लिए, और जो भी चीज़े आ रहे हैं, उनको आप welcome करो, आप खुद की aura को, खुद की energy को, कहीं बांध के मत रखो आप, तो ही आप इस relationship में आगे बढ़ सकते हो, उसके साथ-साथ, अगर आप relationship में, let me check, कुछ पाड़ निकालने आपने से बहुत से लोग हैं, जो नई relationship को लेकर के confused हैं, कि क्या आपको relationship में जाना चाहिए, या नहीं जाना चाहिए, अगर आपको कोई, you know, propose कर रहा है, या आपको life में कोई आ रहा है, तो please आप उसको अपनी life में आने देजिए, ठीक है, कार्ट साथ positive, और आप अगर उ पास्ट में आपकी better experience है, उनको लेकर के सिर्फ आप उपने को ब्लॉक करके एक जगा मत रखिये, आपकी life में कुछ अच्छे लोग आ सकते हैं, जो आपकी life को और खुशुरत और बहुत सारी खुशियों के साथ भर सकते हैं, तो मैं अभी reading का include करती हूँ, एक दूसरे को space जितना space आपको चाहिए, उतना ही space उनको चाहिए, जितनी खुशी आपको चाहिए, उतनी खुशी उनको भी चाहिए, जितना आप त्यारत के बारे में बात करते हैं, उतना ही उनको भी आपको appreciate करना चाहिए, तो कोशिश कर अपने partner को appreciate करने की space देने की और जादा over possessive होन रिलेशन्शिप को खतम कर देता है, मार देता है एक तरीके से, ठीक है? और अगर आपके लाइफ में कोई नया परसन आ रहा है, कोई नया परसन आपको पोच कर रहा है, आपसे बात करना चाहता है, तो प्लीज आप उससे बात करें, कम्यूनिकेट करें, रिस्पेक्ट करें इसके फेलिंग को, और अगर आपको पसंद है, तो आप उसके साथ लाइफ में आगे पढ़िए, अगर नहीं पसंद है, तो बहुत रिस्पेक्ट्फुली उसको बोलिए, कि आप उसको पसंद नहीं करते हो, ताक कि उपना टाइम और एमर्जी आपे विस्तमा करें, ठीक ह तो चलिए, इसी नोट पर मैं यहां पर रिडिंग को स्टॉप करती हूँ, अगर आपको रिडिंग अच्छे लगी, तो जरूर बताएगा